महाराष्ट्र का वड़ा पाव की बात करें तो अब तक सबके दिलों की जान बन चुका है, सबके दिलों पर राज कर रहा है। महाराष्ट्र से उठकर पहुंच गया वायरल होने के लिए दिल्ली। आज की वीडियो में बनाएंगे बिल्कुल अलग तरीके से वायरल वड़ा पाव। नमस्कार दोस्तों, एक बार दोबारा से मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल में। तो वड़ा पाव बनाना है तो वड़ा के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे आलू। आलूओं को मैंने यहाँ पर ना छील लिया है। उबले हुए आलूओं को अच्छी तरीके से छील के और मैश करके इसे रख देंगे साइड में। अरे भाई, बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बना रही हो ना, इसलिए पाव भी हम घर में बनाएंगे। तो पाव बनाने के लिए एक कप मैदा ले लिया है, साथ में ले लिया है एक चम्मच पिसी हुई चीनी, आधे चम्मच नमक और इंस्टेंट राइस।
बस
ये सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और गुनगुने दूध के साथ में इसका एक बढ़िया सा एकदम लचीला डो लगाकर तैयार कर लेंगे।
तो बस
बस इसी के साथ यहाँ पर अब ले लें आप या तो पिघला हुआ मक्खन या फिर वेजिटेबल ऑयल।
प्रॉपर
इंग्रेडिएंट के मेजरमेंट के लिए आप डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें। तो यहाँ पर जो ब्रेड का डो लगा रहे हैं ना, उसे अच्छी तरीके से खींचते हुए बढ़ाते हुए करीब 10 से 15 मिनट तक नीड करेंगे, जिससे ये काफ़ी लचीला हो जाएगा। अब इससे ज़्यादा और क्या कहूँ कि मैं ब्रेड और पाव की जो रेसिपी के वीडियोस हैं वो काफ़ी अपलोड कर चुकी हूँ। तो इसे फटाफट से अब हम रख देंगे एक बोल के अंदर। बोल को ऑयल से ग्रीस ज़रूर कर लें और उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाकर ढक कर वार्म प्लेस पर रख दें। तो बस पाव का डो तो लग चुका है। चलिए फटाफट से वड़ा रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए एक पैन लेंगे, उसे गर्म करेंगे और उसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच वेजिटेबल ऑयल। साथ ही में कुछ राई लेंगे, करी पत्ता लेंगे और मिर्ची और लहसुन का पेस्ट जरूर डालेंगे।
मिर्ची
लहसुन के पेस्ट के साथ ना अदरक जरूर मिला लीजिएगा, इसकी फ्लेवर को काफ़ी बढ़ा देगी।
साथ ही
में डाल देंगे बारीक कटे हुए प्याज और हल्का गुलाबी होने तक पका लेंगे। और अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पर हल्दी, जो कि देगा हमारे वड़ा को एक बढ़िया सा कलर। तो ये जो उबले हुए मैश किए हुए आलू थे ना, उसे फटाफट से इसमें डाल देंगे और साथ ही में डाल देंगे अपने स्वाद के अनुसार नमक। तो ये देखिए वड़ा का जो मिक्सचर है ना वो बिल्कुल तैयार हो गया है। यहाँ पर ट्विस्ट ऐड कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है पनीर। पनीर में थोड़ा नमक डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब ले लेंगे पनीर का एक बॉल और उसको बिल्कुल फ्लैट कर लेंगे। साथ में लेंगे वड़ा का एक बॉल और इसके अंदर छुपा देंगे। छुपाते हुए कवर करके सारी पैटीज रेडी कर लेंगे।
सो ये लीजिए,
यहाँ तैयार हो गया है इनोवेटिव स्टफ पनीर वड़ा। तो इसे रखते हैं साइड में और फिर बना लेते हैं एक खोल। कि अभी यहाँ पर वड़ा पाव का वड़ा बना नहीं है, तो एक बोल में ले लेंगे एक कप बेसन, साथ में डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और हल्दी, थोड़े से पानी के साथ में इसका एक बढ़िया सा घोल रेडी कर लेंगे। और ये जो हमने वड़ा बना के लिया है ना, इसे फटाफट से गरम-गरम तेल में यूँ टपकाते हुए एकदम गोल्डन ब्राउन दोनों तरफ अलट पलट करते हुए इसे फ्राई कर लेंगे।
तो
हमारे यहाँ पर वड़े बिल्कुल रेडी हो गए हैं, इसे निकाल लेंगे बाहर। मेरे मुंह में पानी आ रहा है, क्या आपको भी देख के मुंह में पानी आ रहा है? अगर आ रहा है तो जाइए फटाफट से किचन में जल्दी से इसे बना लीजिए। तो इसी बेसन के घोल से अब बना लेंगे एक चूरा, जो कि बहुत ही क्रंची होता है। वड़ा पाव के साथ में उसे लगा कर जो देते हैं ना, वाव, खाने में मज़ा आ जाता है। अब पहुँच गए इनकी चटनियों के पास, जिसमें लाल लहसुन की जो चटनी होती है ना, बहुत कमाल की होती है। तो यहाँ पर रोस्टेड पीनट ले लिए, पीनट को पीस लिया, ग्रेटेड कोकोनट लिया, लाल मिर्च लिया, भुने हुए लहसुन, काश्मीरी मिर्च और नमक के साथ में एक बना लेंगे दरदरी सी चटनी। तो गाइस ये जो चटनी है ना, वो वड़ा पाव की जान होती है। अगर वो ये नहीं लगाई जाए तो वड़ा पाव का कोई भी मतलब नहीं है।
चूरा
पूरा बना के लिया था ना, उसके साथ में इसको ग्राइंड कर लेंगे और बढ़िया सी एक दरदरी लहसुन की चटनी हमारे पास तैयार हो गई। आखिर वायरल वड़ा पाव में क्या ट्विस्ट है, तो फिर वो टाइम आ चुका है आपके संग शेयर करने का। तो ये देखिए यहाँ पर जो पाव है ना, इस तरीके से गोल कर लेने हैं और उसे यहाँ पर पहले रोल करते हुए लंबा कर लेंगे।
आप ये
मत समझिएगा कि मैं यहाँ पर समोसा बनाने वाली हूँ, समोसे की तरह इसे बेलना है, लेकिन यहाँ पर एक साइड में ग्रीन चटनी और दूसरी साइड में मीठी चटनी को अप्लाई करेंगे और उसके ऊपर लगा देंगे ये जो वड़ा पाव की जान है ना, लहसुन की सूखी चटनी। साथ ही में ये जो वड़े बना के लिए हैं उसे एक साइड रख देंगे और दूसरे साइड से उसे कवर कर देंगे।
और
इसे मैं करने वाली हूँ बेक। तो ये लीजिए, एक ले लिए टिन और नीचे मैंने डस्ट कर दिया है मक्के का आटा। तो सारे वड़ा पाव को यहाँ पर अरेंज कर लेंगे और कर देंगे इसे फटाफट से मिल्क वॉश। सो ये जो वायरल वड़ा पाव है ये लादी पाव के साथ में नहीं बनने वाला है, क्योंकि इसे मैं करने वाली हूँ बेक। लीजिए यहाँ पर बेकिंग के लिए बिल्कुल रेडी है। ओवन भी प्री हीट हो चुका है। इसे 180 डिग्री पर मैंने बेक कर लिया है 25 मिनट के लिए। So guys viral baked vada pav बनकर बिल्कुल तैयार है। ये रेसिपी आपको दो ही जगह पर मिलेगी, या तो आपको Amul के फेसबुक पेज पर या फिर आरजीएस के यूट्यूब चैनल पर। रेसिपी अच्छी लगी हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बनाइए, खाइए, मस्त रहिए। Bye bye.